हे गाइस, अगर आप नए हैं चैनल के लिए तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ साथ हमारे बेल के आइकन को क्लिक करके आप हमारी आने वाली और सारी वीडियोस को देख सकते हैं। और याद रहे, अगर आपने बेल के आइकॉन को क्लिक नहीं करा तो आप हमारी आने वाली वीडियो को मिस कर देंगे। Hey guys, this is your Vijay here और welcome back to our class. बहुत बहुत स्वागत है आपका ई पाठशाला के चैनल में। साथियों, आप सभी को पता होगा कि हम इलेवेंथ क्लास की हिस्ट्री को ख़त्म कर चुके हैं एंड नाउ अब हम क्या कहते हैं, ट्वेल्थ क्लास की हिस्ट्री की तरफ बढ़ रहे हैं। आप जन आप में से जिन बच्चों ने इलेवेंथ क्लास के हिस्ट्री के बारे में नहीं देखा है तो वो प्लेलिस्ट के अंदर जाके समझ सकता है सारी वीडियोस को। बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि सर आप वीडियो हिंदी में ही बनाना, तो मैं अब पूरी कोशिश करूँगा कि मैं ट्वेल्थ क्लास की हिस्ट्री हिंदी में ही बनाऊँ। तो साथ साथ मैं थोड़ी शब्द इंग्लिश के भी यूज़ करूँगा ताकि इतना ज़्यादा डीपली हिंदी ना हो जाए कि आपको कन्फ्यूज़न हो जाए। सो गाइज़, अभी वीडियो का पहला पार्ट है और इस चैप्टर में हम ट्वेल्थ क्लास की हिस्ट्री के बारे में पढ़ेंगे। तो चैप्टर फर्स्ट है हमारा, जिसका चैप्टर का नाम है ईंटें, मनके और अस्थियाँ, यानी कि bricks, bricks and bones. So guys, ये वैसे तो इंडस वैली सिविलाइजेशन के ऊपर बेस्ड है और यानी कि हड़प्पा सभ्यता जिसे बोलते हैं हम, हिंद सिंधु घाटी की सभ्यता बोल लीजिए या इंडस वैली सिविलाइजेशन बोल लीजिए, हड़प्पा सभ्यता बोलिए, सब एक ही नाम है, ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको इनमें कुछ अलग तरीके से पढ़ाने की कोशिश करूँगा, वो क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। साथियों, पहले मैंने वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं जो इलेवेंथ क्लास की हिस्ट्री पढ़ाता था उसमें मेन मेन क्वेश्चंस नहीं बताता था। फिर मैंने डिसाइड करा है कि हर पार्ट्स में से जहाँ जहाँ से मेरे से पॉसिबल हो सकेगा मैं आपको मेन मेन क्वेश्चंस भी बताता रहूँगा। तो आप वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। बहुत सारी वीडियोस है यूट्यूब पे, लेकिन समथिंग यूनिक है ये चैनल, क्योंकि मैं इसमें कोशिश करता हूँ कि आपको बिल्कुल लाइव एक बता सकूँ कि इसमें प्लेसेस गूगल के माध्यम से और इमेजेस के माध्यम से इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस, मतलब सब कुछ आपको यहीं मिल जाएगा आसानी से, आपको कहीं और जाने की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। सो गाइस, चैप्टर स्टार्ट करने से पहले आपको चैप्टर का नाम तो पहले ही मैंने बता दिया है कि चैप्टर का नाम क्या है, यानी कि हड़प्पा सभ्यता के ऊपर हम पूरी की पूरी स्टडी करेंगे। तो देखिए, यहाँ पे बताया गया है कि हड़प्पा सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता सबसे विशिष्ट यानी कि सबसे मेन जो है वहाँ पे है पुरानी पुरानी वस्तुओं का मिलना। जैसे कि यहाँ पे एक हड़प्पाई मोहर है, यानी कि इसे सेल खड़ी नामक एक पत्थर से बनाई गई इन मोहरों पर सामान्य रूप से जानवरों के चित्र एक ऐसी लिपि के चिन्ह को बताता है कि जिससे बताया जा सकता है कि वो लोग अभी तक पढ़े नहीं जा सकते थे। मतलब ऐसे चिन्ह इन लोगों ने बनाए हैं इन मोहरों के ऊपर कि अभी भी इम्पॉसिबल इनको समझ पाना कि भाई ऐसे स्टम्प या ऐसी चीज़ें क्यों बनाई गई होगी। जैसा कि आपको दिखाई दे रहा होगा, इसमें यूनिकॉर्न बना हुआ है, एक लैंग्वेज टाइप कुछ इन्होंने लिखा हुआ है, पर हाँ ये है सेलकुड़ी, सेलखड़ी नामक एक पत्थर है, उसे बनाया गया, ये तो कंफर्म है। अब यहाँ पे फिर भी हम क्या कहते हैं, इन क्षेत्रों में उस समय बसे जो बसे रहने वाले जो लोग हैं उनके जीवन के बारे में जो भी उन लोगों ने अपने टाइम पीरियड पे जो वस्तुएँ छोड़ी थी, जैसे कि उनके रहने वाले स्थान, उनके मृत भांड मतलब जो सामान थे वो, उनके आभूषण, उनके औजार, उनके द्वारा मोहरें जो यूज़ करी गई थी, मतलब ये सारी चीज़ें हमारे साक्ष्य है, यानी कि एक प्रूफ है, एक स्रोत है जिनके माध्यम से हमें इनकी मदद मिल सकती है इनके बारे में थोड़ा जानने के बारे में। दिस इज़ ऑल अबाउट कि भाई हम चैप्टर के अंदर यही समझेंगे कि पूरी तरीके से हड़प्पा सभ्यता सिर्फ और सिर्फ सबूतों और गुनाहों के मद्देनज़र रखते हुए ही बताया जाता है कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ जो चीज़ें हमें मिलती है हम उनके बेस पे ही पढ़ेंगे। जैसा कि अब हम आगे पढ़ेंगे, अब हड़प्पा सभ्यता के बारे में क्या कैसे जानते हैं हम इनके बारे में, इनकी व्याख्या अलग-अलग कैसे बदल सकती है। आज की डेट में मतलब मैं बोल सकता हूँ कि निश्चित रूप से इस सब इस सभ्यता के कई पहलू हो सकते हैं और आज भी हमें इनकी जानकारी नहीं है और शायद से हो सके आगे मिले भी ना। सो दैट इज़ वाई इसके ऊपर सीबीएसई वालों ने स्पेशल क्वेश्चन पूछा था बच्चों से कि ये बताइए, मैं आपको क्वेश्चन दिखाता हूँ, वो एक स्पेशल क्वेश्चन है इसके ऊपर। क्वेश्चन ये है कि बताइए कि अन्य सभ्यताओं की अपेक्षा सिंधु घाटी की सभ्यता के विषय में हमारी जानकारी कम क्यों है और अपने तर्क की व्याख्या कीजिए। देखिए उसी पैराग्राफ के अंदर से पहला क्वेश्चन यही है कि भाई सिंधु घाटी की सभ्यता के बारे में हमारे पास कम जानकारी होने के निम्नलिखित कारण है। जैसे उस लिपि को जो उन्होंने लिखी थी शायद से वो आज तक पढ़ी नहीं गई है, इसीलिए हम इनके बारे में सही से जानकारी निकाल नहीं पाते हैं। और दूसरा क्वेश्चन ये, और दूसरा पॉइंट जो इसका बनता है कि केवल सिर्फ और सिर्फ जो आर्कियोलॉजिस्ट थे उनके जो उन्होंने फॉसिल अवशेष छोड़ रखे थे पुरातत्ववेदा लोगों ने, उन्होंने जो भी अध्ययन करे या उनके अनुमान के अनुसार जो भी सिंधु घाटी की सभ्यता के बारे में लोगों को बताया जाता है उसी के ज्ञान के आधार पर ही हम बस ये तय कर सकते हैं कि हाँ भाई ये सभ्यताएँ जो थी इन संबंधित जानकारियों से रिलेटेड थी। यानी कि आप बोल सकते हैं कि जब तक इनकी लिपि को नहीं पढ़ा जा सकता है तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही रहेगी कि हम इनके विषय के बारे में ढंग से जानकारी प्राप्त नहीं कर सकते। लेकिन हाँ, आर्कियोलॉजिस्ट भी बेवकूफ़ नहीं है, वो भी कुछ सोच समझ के ही इस चीज़ों को आप अनुमान लगाते हैं और फिर उसका आधार बनाते हैं। सो, ये क्वेश्चन दो मार्क्स का इसलिए पूछा जाता है, मैंने सोचा आपको बता दूं, ये ज़रूरी था।
तो अगर इस चैप्टर की शुरुआत करें हम लोग तो हमें आरंभ से यानी कि शुरुआत से जानना होगा इसके बारे में। जैसा कि यहाँ मैंने बताया आपको कि इस क्षेत्र का में विकसित जो भी हड़प्पा से पहले कई संस्कृत जो थी वो अस्तित्व में आई थी। अब यहाँ पे उनके संदर्भ में हम उनके बारे में कहाँ से पता कर सकते हैं, जैसे कृषि उनकी कैसी रही होगी, उनका पशुपालन कैसा होगा, या अगर वो चीज़ें बनाते होंगे तो उनके शिल्पकार यानी कि क्राफ्ट हैंड जो होता था वो कैसे होता होगा। और यहाँ पर ये देखा गया कि आमतौर पर जो छोटी बस्तियाँ होती थी, मतलब जो इलाके हुआ करते थे वो ज़्यादा बड़े नहीं होते थे, आमतौर पर वो छोटी बस्तियों के अंदर रहते थे। बड़े आकार के जो मकान थे वो काफ़ी कम पाए गए थे शुरुआती समय में। कुछ ऐसे स्थान भी मिले जहाँ पर ऐसा दिखाया जाता था कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर लोग माइग्रेट होके चले जाते थे, मतलब ये सारी चीज़ें उस टाइम पे मिली। लेकिन एक चीज़ इम्पोर्टेंट इसके अंदर ये देखी गई कि जिस तरीके से वो अपना खान पान करते होंगे, यानी कि जो खाना पीना यानी कि निर्वाह के तरीके आप सम, समझ सकते हैं। और हर इंसान पहले के टाइम पे बड़े बड़े क्या कहते हैं आपके नदियों के पास बसता था, तो ये लोग भी हड़प्पा जो सभ्यता बसी थी वो सिंध नदी के आसपास बसी थी, इसलिए वो लोग अपने निर्वाह के तरीकों के अंदर बहुत चीज़ें खाते पीते रहते होंगे, क्योंकि खाना पीना तो वैसे भी ज़रूरी है। तो इसीलिए यहाँ पे बोल सकते हैं कि हड़प्पा सभ्यता के जो निवासी थे वो कई प्रकार के पेड़ पौधों से प्राप्त जो भी उत्पादन उन्हें मिल पाता होगा, सूखे बेर या जो भी उस समय मिलता था वो खाते थे। जानवरों को मारना, उनका शिकार करना, उसके बाद साथ साथ में मछलियाँ जो भी पानी से प्राप्त इलाकों में मिल जाती थी, उन सभी चीज़ों से ये लोग अपने भोजन की प्राप्ति करते थे। तो इन तरीकों से देखा गया कि ये लोग सिर्फ पेड़ पौधों पर ही नहीं बल्कि जानवरों और मछलियों पर भी निर्भर होते थे अपने खान पान के लिए। कहीं कहीं तो ये भी देखा गया कि जले हुए अनाज के दाने, बीज की खोज, इन सभी चीज़ों से ये पता चलता है कि पुरातत्ववेत्ता जो थे यानी कि जो एस्ट्रोलॉज आर्कियोलॉजिस्ट थे, उन लोगों ने आहार के आदतों को बताया और उनकी जानकारी प्राप्त करने में काफ़ी सफल रहे। तो आप इन्हें समझ सकते हैं कि इनके अध्ययन से इन लोगों ने पता करा होगा कि हाँ भाई, प्राचीन काल में जो वनस्पति के अध्ययन करने वाले लोग होंगे उन्होंने इसके बारे में पता किया होगा। उन लोगों ने यही नहीं, इवन उन लोगों ने ये भी देखा कि अनाज के दानों में उन लोगों ने गेहूँ देखा, उन लोगों ने जौ, दाल, सफ़ेद चना, तिल, ये सारी चीज़ें उन लोगों ने देखा कि उनके इलाकों में मिलती थी जहाँ जहाँ हड़प्पा सभ्यता विकसित रही होगी वहाँ पे। बाजरे के दाने ज़्यादातर उन्हें गुजरात के स्थानों पर मिले। चावल के दाने उन्हें ज़्यादा ज़्यादा तो नहीं मिल पाए, तो पर थे थोड़े बहुत भी। उसके साथ साथ सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट जो मेरा क्वेश्चन का है वो यही है कि हड़प्पा स्थल में मिली जाने वाली जानवरों की हड्डियाँ भी उस टाइम पे थी और उन हड्डियों में से ये भेड़, बकरियाँ, भैंस, सुअर, इन सब की हड्डियाँ यहाँ पर शामिल थी। और जो लोग क्या कहते हैं उस समय पे प्राणी वैज्ञानिक थे, यानी कि जो इनकी पढ़ाई करते होंगे, उन्होंने ऐसा अध्ययन करके बताया कि ये सभी जानवर उस टाइम पे उनके लिए पालतू का पालतू रहे होंगे उनके लिए। और जो जंगली प्रजातियाँ जैसे कि सुअर हो गया, हिरण हो गया, घड़ियाल हो गया, इन सब की भी हड्डियाँ उन लोगों को मिली थी। इन सभी चीज़ों से पता चल सकता है कि ये लोग हड़प्पा निवासी के जो लोग थे वो शिकार भी करते होंगे और साथ साथ में वो लोग इनके मांस जो भी होता होगा उनको खाते होंगे और मछलियाँ, पक्षियाँ, ये सब, इन सब की हड्डियाँ मिली, जिससे ये पता चल सकता है कि हाँ ये लोग शायद से नॉन वेजिटेरियन भी होंगे। तो उस टाइम पे और जैसी चीज़ें तो रही नहीं होगी, मोमोज जैसी चीज़ें, लेकिन आज की डेट में दिल्ली में वैसे तो मोमोज फ़ेमस है, लेकिन उस टाइम पे तो नहीं थे, तो जो उन्हें प्राप्त होता था तो वो लोग उसके हिसाब से खाया करते थे। तो सबका एक अपना तरीका था, तो इनका भी एक अपना तरीका था। तो इसके ऊपर अगेन एक क्वेश्चन पेपर के अंदर आता है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। क्वेश्चन ये है कि हड़प्पा वासी के जो लोग थे वो भोजन कैसे प्राप्त करते थे या उनके खाद्य पदार्थों का नाम बताइए। तो ये आप देख सकते हैं, पेड़ों से पौधों से ये लोग उत्पादित जितनी भी चीज़ें हुआ करती थी, उगती थी, वो खा लिया करते थे। मछली में ये लोग मांस था, उनसे उन्हें मांस प्राप्त हो जाया करता था। जानवरों को हंटिंग करना भी इनको आ गया था। गेहूँ, चावल, दाल, इवन मोटा अनाज और सफ़ेद चना, ये सब इनके पास प्राप्त थे उस टाइम पे, जो ये उससे अपना आहार ग्रहण किया करते थे। दूसरा क्वेश्चन यही था कि हड़प्पा सभ्यता के जो प्रमुख पशु थे वो कौन कौन से थे, मतलब पालतू जानवर कौन से थे, जैसे कि मवेशी है, उसके बाद भेड़ है, बकरा है, भैंस है, सुअर है, ये सारी चीज़ें इनके पालतू जानवर थे। जंगली जानवरों में से ये लोग हिरण है, घड़ियाल है, जंगली सुअर है, ये सब जंगली जानवर थे। लेकिन उस टाइम पे ये पशु मुख्य तौर पर पाए जाते रहे होंगे। अब इनमें से कितनों वो शिकार करते होंगे, कितने को पालते होंगे, ये तो खैर मैं एग्जैक्टली नहीं बता सकता, लेकिन उस टाइम पे प्रमुख पशु ये थे जिस तरीके से उनके कंकाल पाए गए थे। <clears throat> अब अगर हम एग्रीकल्चर टेक्नोलॉजी के बारे में बात करें, यानी कि कृषि प्रौद्योगिकी के बारे में बात करें, तो ऐसा माना जाता है कि उस टाइम पे एक मोहर पाई गई थी, मतलब क्योंकि हड़प्पा सभ्यता के अंदर मोस्टली मोहर ही सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट मानी जाती थी। उसमें एक विशेष जानकारी ये मिलती है कि वृषभ के विषय में जानकारी मिलती है। वृषभ समझते हैं आप किन्हें बोलते हैं, जिन्हें बोलते हैं हम बैल। आपको दिखाई दे रहा होगा ये ये किसी मोहर के अंदर, स्टंप के अंदर लगी हुई थी, जिससे हाँ जानकारी ये मिलती है पुरातत्ववेदाओं को कि शायद से बैलों का इस्तेमाल उस समय खेत जोतने के लिए किया जाता होगा। इसीलिए कुछ स्थान ऐसे थे जहाँ पर काली बगान यानी कि राजस्थान और कुछ हरियाणा वाले क्षेत्र जैसे कि बन बनावली, ये क्षेत्र आपको मैप में भी दिखाई दे रहे होंगे और मैं मैप में दिखाने की कोशिश भी कर रहा हूँ। ये दो क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ पर ये पाए गए परिमाण कि उस टाइम पे शायद से वहाँ पे हल चलाए गए होंगे और हल चलाने के सबूत उन्हें बैलों से मिले थे। क्यों? क्योंकि उस टाइम पे वृषभ जो है एक स्टंप के अंदर, एक मोहर के अंदर उसका चित्र बनाया हुआ था। तो शायद से ये लोग उस समय पे इस पद्धति से वाकिफ़ भी रहे होंगे। और दूसरा इसके साथ साथ ये देखा गया है कि दूसरा इसके साथ साथ ये देखा गया कि इन खेतों को समकोण बेस पे काटा गया। शायद से ये इसलिए काटा जाता होगा कि उस समय दो अलग फसल लगाई जाती होगी। और कहीं ना कहीं ये भी देखा गया कि इन लोगों ने लकड़ियों के जो हत्ते होते हैं उसमें फलकों को बैठाया होगा, जिससे ये लोग फिर औजार का भी इस्तेमाल करते होंगे। तो मतलब ये टेक्नोलॉजी बोल लीजिए उस टाइम पे जो उस लेवल पे उन लोगों ने करी होगी अपनी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल। और उसके बावजूद जहाँ जहाँ पे सूखे इलाके होते थे, जहाँ पे पानी नहीं पहुँच सकता था, सिंचाई की आवश्यकता होती थी, जैसे कि अफ़गानिस्तान है, वहाँ पे नहर के कुछ अवशेष मिले तो थे, कुछ पंजाब और सिंध के अंदर भी मिले थे, लेकिन अब कुओं के प्रूफ मिलते हैं, लेकिन जहाँ पे पानी नहीं होता था वो लोग वहाँ पे जलाशय बनाया करते थे, सिंचाई के लिए जलाशय बनाए जाते थे। इसके अतिरिक्त एक जलाशय धोलावीरी यानी कि गुजरात के अंदर धोलावीरी आपको दिखाई दे रहा होगा मैप के अंदर, धोलावीरी वहाँ से एक जलाशय मिला, जिससे ये साबित होता है कृषि के लिए जल जो होता होगा शायद से उन जलाशयों से लिया जाता होगा। तो मैं आपको इसके एक इमेज दिखाना चाहूँगा जहाँ से आपको पता चलेगा, और इसके साथ साथ इसके ऊपर एक क्वेश्चन भी है जो पेपर के अंदर आता है। ये वो जलाशय है जो आपको दिखाई दे रहा होगा 1.5 पे धोलावीरी से मिला एक जलाशय। इसके राजगीर कार्य पर ध्यान दिया गया है किस तरीके से ये बनाया गया। अब इसमें तो खैर किताब के अंदर तो ऐसे ही दिखाया जाएगा, आ, तो ये एक इम्पॉर्टेंट है, यानी कि गुजरात के अंदर ये पाया गया है, तो इसीलिए। और इसके ऊपर जो पेपर में क्वेश्चन आता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। क्वेश्चन ये है कि हड़प्पाई लोगों की कृषि पद्धति का एक लेख लिखिए। पाँच मार्क्स का क्वेश्चन है, पेपर के अंदर आया भी था। तो हड़प्पाई लोगों का मुख्य काम था सिर्फ और कृषि करना। उस टाइम पे दूसरे तरीके के काम होते नहीं थे, यूट्यूब का चैनल उस समय खुला नहीं था, इसी वजह से। अब यहाँ पे उत्खनन के दौरान यानी कि खुदाई के दौरान ऐसे संकेत मिलते हैं कि उस टाइम पे शायद से वो लोग अनाज उगाने का काम करते होंगे, और जानकारी स्पष्ट तो नहीं मिली, लेकिन कुछ काली बगान बंगान कालीबंगान से कुछ सबूत मिलते हैं, कुछ मोहरों के अंदर वृषभ के चित्र मिलते हैं, जिससे जानकारी मिलती है कि शायद से हाँ वो लोग कृषि करते होंगे। बैलों का इस्तेमाल खेत जोतने के लिए किया जाता होगा और कई स्थलों पर मिट्टी के बने हल जो हैं वो भी प्राप्त हुए थे। तो इससे ये प्रमाण निकलता है और ये पता चलता है कि वो दो प्रकार की फ़सलें जो थी वो समकोण जो काटती थी एक स्थान से दूसरे स्थान पे, तो शायद से इसलिए ही होगा क्योंकि वो लोग फ़सल उगाना चाहते होंगे इसीलिए। अब वो लोग ज़्यादातर कुदालों का इस्तेमाल अपनी फ़सलों को काटने के लिए इस्तेमाल करते थे, लकड़ी के हत्थे का प्रयोग करते थे और साथ साथ में पत्थर और धातु के जो फलक होते थे उसमें लगा दिया करते थे। इससे क्या हुआ कि अधिकांश भागों पर किसान खेती होने लग गई और जहाँ जहाँ पे सिंचाई विकसित नहीं हो पाती थी, जहाँ पे इलाका अर्धशुष्क वाला होता था, वहाँ पे सिंचाई के प्रबंध किए जाते थे या नहर और कुएँ से उनका इस्तेमाल करके सिंचाई की जाती होगी। जैसे अफ़गानिस्तान में कुछ नहरों के अवशेष मिले थे, सभी जगह कुएँ मिले हैं और धोरावेली में तो कुछ जलाशय भी जो मैंने अभी कुछ चित्र दिखाए हैं। तो ये एक एग्जाम्पल हो सकता है एक हड़प्पा सभ्यता के अंदर कृषि टेक्नोलॉजी को लेके कितना बड़ा मतलब विकास हो रहा है। तो ये एक टर्निंग पॉइंट था इस चैप्टर का। को अब हम अगले पार्ट में मोहनजोदारो के बारे में डीपली पढ़ेंगे। So this is it in this part. I hope you like it. So bye bye. तो लास्ट में दोस्तों, अगर आप वीडियो को देख रहे हैं और ई पाठशाला चैनल के आप सब्सक्राइबर हैं या नए सब्सक्राइबर हैं तो ई पाठशाला की टीम से आप सभी को यही रिक्वेस्ट है कि आप इन सभी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कोशिश करें कि आप दूसरों को शेयर करवाने के लिए बोलें, क्योंकि आप जितना वीडियो को शेयर करेंगे उतना ही हम और लोगों की मदद कर पाएँगे, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया जब भी बढ़ेगा इंडिया। तो वीडियो के लास्ट में वीडियो को एंड तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।